Hello everyone, welcome back to my YouTube channel GK donuts. तो दोस्तों लास्ट क्लास में हमने PRESIDENT के बारे में जानना स्टार्ट किया था और लास्ट क्लास में हमने PRESIDENT की इलेक्शन का मेथड, कौन-कौन लोग इलेक्शन के लिए इलेक्शन में वोट देने के लिए एलिजिबल होते हैं, उनके टर्म्स ऑफ ऑफिस क्या होते हैं और भी बहुत सी चीज़ हमने लास्ट क्लास में कवर किया था। और आज की इस, इस वीडियो में हम जो कि PRESIDENT का पार्ट टू है, इस वीडियो में हम IMPEACHMENT के बारे में जानेंगे, IMPEACHMENT का क्या प्रोसीजर होता है उसके बारे में जानेंगे। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि जो हमारे PRESIDENT हैं उनके कौन-कौन सी पावर होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। IMPEACHMENT ऑफ द PRESIDENT. तो दोस्तों IMPEACHMENT होता क्या है? तो दोस्तों अगर हमारे जो PRESIDENT हैं कोई अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम करते हैं और लोकसभा या, या फिर राज्यसभा ये चाहती है कि PRESIDENT को उनके पद से हटाया जाए, तो PRESIDENT को उनके पद से हटाने की प्रक्रिया IMPEACHMENT कहलाती है। और यह दोस्त दोस्तों जो IMPEACHMENT होता है PRESIDENT का, यह आर्टिकल 61 से डील करते हैं। और जो हमारे PRESIDENT है केवल और केवल उनके ऊपर तभी IMPEACHMENT की प्रक्रिया लाई जा सकती है अगर उन्होंने कोई कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन किया हो। इसके अलावा उनके ऊपर किसी भी प्रकार का IMPEACHMENT नहीं लाया जा सकता। तो IMPEACHMENT लाने की जो प्रोसीजर है दोस्तों, उसमें सबसे पहले एक रिजोल्यूशन को पेश करना होता है किसी भी हाउस में, पार्लियामेंट के किसी भी हाउस में एक रिजोल्यूशन को पेश करना होता है। और जब इस रिजोल्यूशन का इंट्रोडक्शन उस हाउस में किया जाता है तो एटलीस्ट 25%, मतलब कि उस हाउस के जो भी मेंबर हैं उसके 25% मेंबर उस रिजोल्यूशन को सपोर्ट करते हो। और एक बार रिजोल्यूशन इंट्रोड्यूस होने के बाद हमारे जो PRESIDENT हैं उनको 14 दिन का नोटिस पीरियड दिया जाता है और उनको ये बताया जाता है कि आपके ऊपर यह महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जा रही है। और दोस्तों जो रिजोल्यूशन है, सपोज कीजिए कि यह रिजोल्यूशन राज्यसभा में पेश हुआ है, तो जो राज्यसभा का टू टोटल स्ट्रेंथ है उसका टू थर्ड मेजोरिटी से उस बिल टू थर्ड जो मेजोरिटी है उस रिजोल्यूशन के सपोर्ट में अगर अपना वोट डालती है तो वह रिजोल्यूशन राज्यसभा से पास हो जाएगा। देन वह रिजोल्यूशन सेकेंड हाउस में, मतलब कि हमारे केस में जो कि लोकसभा होगा, सेकेंड हाउस में चली जाएगी। और सेकेंड हाउस को दोस्तों हम इन्वेस्टिंग हाउस कहते हैं। ऐसा हम इसलिए कहते हैं दोस्तों, जो हमारा दूसरा हाउस है वह एक कमेटी का गठन करेगा या फिर जो पूरा हाउस है, जो उस हाउस का जो भी मेंबर है और जो PRESIDENT के ऊपर एलिगेशन लगाया गया है, जो आरोप लगाए गए हैं, उसका उनका इन्वेस्टिगेट करेगा। और इसके लिए दोस्तों हमारे जो PRESIDENT है उनके पास ये पावर होता है, उनके पास ये राइट होता है कि वो अपने आप को खुद से डिफेंड कर सकते हैं या फिर वो अपनी सहायता के लिए किसी एक अटॉर्नी को जो अपनी मर्जी से अपॉइंट कर सकते हैं, जो कि उनका पक्ष रखने में, हम यानी कि PRESIDENT का पक्ष रखने में उनकी सहायता कर सकता है।
अगर दोस्तों जो हमारा दूसरा हाउस है, अगर वो अपनी इन्वेस्टिगेशन में पाता है कि जो हमारे PRESIDENT हैं उन्होंने जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन उसका वायलेशन किया है और उस उस हाउस के जो भी मेंबर हैं, अगर उस हाउस के जो भी मेंबर उसके टोटल स्ट्रेंथ का अगर टू थर्ड वोट उस रिजोल्यूशन के पक्ष में पड़ जाता है तो हमारे जो PRESIDENT है वो इम्पीचमेंट इम्पीच्ड हो जाएंगे। मतलब हमारे जो PRESIDENT हैं उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना होगा। तो यहाँ तक दोस्तों हमने महाभियोग के बारे में बारे में दोस्तों जो भी चीज़ें, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे उन सभी को कवर कर लिया। इसके बाद से हम जो हमारे PRESIDENT का जो पावर्स हैं उनके बारे में जानना स्टार्ट करेंगे। POWER of PRESIDENT, तो इनमें से पहला है EXECUTIVE पावर। तो दोस्तों EXECUTIVE से रिलेटेड जो भी डिसीजन होती हैं वह काउंसिल ऑफ मिनिस्टर या फिर प्राइम मिनिस्टर द्वारा लिया जाता है, लेकिन जो भी डिसीजन लिया जाता है उसमें वह PRESIDENT के नेम के ऊपर ही लिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे PRESIDENT होते हैं वो नंबर ऑफ पीपल को अपॉइंट करते हैं और यह जितने भी अपॉइंटमेंट करते हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनमें से पहले हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर। तो दोस्तों जब लोकसभा का चुनाव होता है उसमें जो मेजोरिटी पार्टी जीतती है, उसमें जो मेजोरिटी पार्टी के जो लीडर होते हैं उनको हमारे PRESIDENT प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर की जो भी एडवाइस होती है उसके ऊपर जो अदर मिनिस्टर्स होते हैं उसका अपॉइंटमेंट भी हमारे PRESIDENT द्वारा किया जाता है। जो चीफ जस्टिस होते हैं इंडिया के या फिर जो जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के या फिर जितने भी हाई कोर्ट हैं उन सभी के जो जज होते हैं उनका अपॉइंटमेंट भी हमारे PRESIDENT द्वारा ही किया जाता है। जो स्टेट के गवर्नर होते हैं या फिर जो controller comptroller and auditor general of India यानी कि जो हमारे कैग होते हैं उनका अपॉइंटमेंट भी हमारे PRESIDENT द्वारा ही किया जाता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो या फिर हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया हो या फिर हमारे यूपीएससी के चेयरमैन हैं, इन तीनों के अपॉइंटमेंट भी हमारे PRESIDENT द्वारा ही किया जाता है। तो दोस्तों हमारे जो PRESIDENT हैं उनके पास ये पावर होती है कि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के थ्रू या फिर कमिश्नर के थ्रू या फिर एडमिनिस्ट्रेटर के थ्रू हमारी जो यूनियन टेरिटरी है उसके ऊपर डायरेक्टली एडमिनिस्ट्रेट कर सकते हैं। मतलब जो भी हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, कमिश्नर होते हैं या फिर एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं लेफ्ट यूनियन टेरिटरी के, उनके थ्रू हमारे जो PRESIDENT हैं वो डायरेक्ट शासन कर सकते हैं यूनियन टेरिटरी के ऊपर। उनके पास ये EXECUTIVE पावर होती है। नेक्स्ट है लेजिस्लेटिव पावर। तो दोस्तों जो हमारे PRESIDENT हैं हमारे जो सेशन, दोनों हाउस के जो सेशन है उसको बुला सकते हैं या फिर जो सेशन चल रहा है उसको रोक रोकने का भी POWER PRESIDENT के पास होती है। इसके अलावा जो हमारा दोस्तों लोकसभा है, हमारे PRESIDENT उसे कभी भी डिसॉल्व कर सकते हैं। जो हमारा ज्वाइंट सेशन होता है उसको एड्रेस करने का भी जो पावर है हमारे PRESIDENT के पास होता है। इसके अलावा हमारे जो PRESIDENT हैं वो दो मेंबर लोकसभा में और बारह मेंबर राज्यसभा के लिए नॉमिनेट करते हैं।
तो दोस्तों ये जो दो मेंबर लोकसभा के लिए नॉमिनेट होते हैं वह एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के होते हैं, जबकि जो बारह मेंबर राज्यसभा के लिए नॉमिनेट होते हैं वह अपने फील्ड जैसे कि साइंस में, लिटरेचर में या फिर मैनकाइंड में या फिर ह्यूमन पीस के लिए जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करते हैं उनमें से बारह लोग को हमारे PRESIDENT राज्यसभा के लिए नॉमिनेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है फाइनेंशियल पावर। तो दोस्तों कोई भी मनी बिल या फिर फाइनेंशियल बिल बिना PRESIDENT के प्रायर रिकमेंडेशन के लोकसभा में इंट्रोड्यूस नहीं हो सकता। मतलब कि फाइनेंशियल बिल या फिर मनी बिल को लोकसभा में इंट्रोड्यूस करने के लिए सबसे पहले PRESIDENT का प्रायर रिकमेंडेशन लेना जरूरी होता है। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे PRESIDENT होते हैं उनके पास ये पावर होती है कि वह कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ इंडिया से पैसे निकाल सकते हैं। ये कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ इंडिया होती है दोस्तों कि अगर हमारे देश में कोई इमरजेंसी आ जाती है, जैसे कि कोई डिजास्टर आ जाता है या फिर कोई वार हो जाती है, ऐसी सिचुएशन में जो इमरजेंसी फंड है उसको यूज करने के, उसको निकालने का जो पावर है वो सिर्फ और सिर्फ PRESIDENT के पास होती है। इसके अलावा दोस्तों जो फाइनेंस कमीशन हर पाँच साल में बनता है उसको कॉन्स्टिट्यूट करने का काम भी हमारे PRESIDENT द्वारा ही किया जाता है। नेक्स्ट है जुडिशियल पावर। तो दोस्तों जो हमारे चीफ जस्टिस होते हैं या फिर जो हमारे जज होते हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जज हों या फिर हाई कोर्ट के जज हों, इनका अपॉइंटमेंट भी हमारे PRESIDENT द्वारा ही किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर लॉ से रिलेटेड अगर PRESIDENT को कोई भी एडवाइस चाहिए होती है तो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं या हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं उनसे या फिर सीनियर मोस्ट जज से एडवाइस ले सकते हैं, लेकिन वह उस एडवाइस को मानने के लिए बाइंड नहीं होते, मतलब उस एडवाइस को मानने के लिए बाध्य नहीं होते हैं। वह चाहे तो उस एडवाइस को मान भी सकते हैं या फिर उस एडवाइस को मानने से इनकार भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमारे जो PRESIDENT हैं उनके पास ये पावर होती है कि वो किसी भी व्यक्ति को क्षमादान दे सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये कीवर्ड आपको याद रखना है, ग्रांट पार्डन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा जो रिप्राइव है, रिस्पाइट है या फिर रिमिशन ऑफ पनिशमेंट है, इसका मतलब ये होता है कि जो हमारे PRESIDENT है वो किसी की सजा को कम कर सकते हैं या किसी की सजा को बदल सकते हैं या फिर उसको माफ़ कर सकते हैं। तो कौन कौन से केस में? तो इनमें से पहला है कि अगर जो कोर्ट मार्शल है उनके द्वारा किसी को पनिशमेंट दिया गया हो या फिर कोई जो कि यूनियन लॉ है उसके अगेंस्ट में कोई ऑफेंस किया हो, कोई अपराध किया हो, या फिर किसी व्यक्ति को डेथ दे दिया, मतलब कि मृत्युदंड का मृत्युदंड दिया गया हो, तो ऐसी सिचुएशन में दोस्तों हमारे जो PRESIDENT है वो उनकी सज़ा को माफ़ कर सकते हैं या फिर उसको चेंज कर सकते हैं या फिर उस सज़ा को कम भी कर सकते हैं। यह जो पावर है यह PRESIDENT को आर्टिकल 72 के अंदर मिलती है।
मिलिट्री पावर, तो दोस्तों जो हमारे PRESIDENT होते हैं वो सुप्रीम कमांडर होते हैं डिफेंस, डिफेंस फोर्सेस के। इसके अलावा जो डिफेंस फोर्स है हमारे, जैसे कि इंडियन आर्मी, नेवी या फिर एयर फोर्स है, उसके जो भी चीफ होते हैं उसको अपॉइंट करने का भी जो पावर है वो हमारे PRESIDENT के पास होता है। और दोस्तों जो हमारे PRESIDENT होते हैं वो किसी भी कंट्री के खिलाफ वार को डिक्लेयर कर सकते हैं या फिर अगर कोई वॉर हो रहा है तो उसमें पीस भी कायम कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए जो अप्रूवल है वो पार्लियामेंट से होना जरूरी है, लेकिन वार को डिक्लेयर करना या फिर पीस को कायम करने का जो भी घोषणा होती है वो PRESIDENT द्वारा ही की जा सकती है। नेक्स्ट दोस्तों इमरजेंसी पावर, और यहाँ पे दोस्तों तीन जो भी यहाँ पे हमने आर्टिकल दिया है ये आपको याद करना है क्योंकि इस आर्टिकल से आपको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों जो हमारे PRESIDENT हैं वो तीन तरह के इमरजेंसी पावर इमरजेंसी लगा सकते हैं इंडिया में। इनमें से पहला है नेशनल इमरजेंसी जो कि डील करता है आर्टिकल 352 से। सेकेंड है हमारा स्टेट इमरजेंसी जो कि या फिर प्रेसिडेंशियल रूल जो कि डील करता है आर्टिकल 356 से। और थर्ड है हमारा फाइनेंशियल इमरजेंसी जो कि डील करता है आर्टिकल 360 से। नेशनल इमरजेंसी, तो दोस्तों नेशनल इमरजेंसी डील करता है आर्टिकल 352 से। और जो हमारे PRESIDENT हैं उनके पास ये पावर होती है कि वह देश में नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं। कब कब वो ऐसा कर सकते हैं? अगर उनको लगता है कि हमारे देश की सिक्योरिटी में कोई थ्रेट है या फिर हमारे कंट्री के साथ किसी की वॉर हो गई है या कोई बाहरी कंट्री हमारे देश के ऊपर आक्रमण करती, कर रही है या फिर आर्म रिबिलियन, मतलब कि कुछ लोग कुछ गुट आपस में जुड़, आपस में एक होकर हमारे देश को किसी भी तरह के नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में जो हमारे PRESIDENT हैं वो नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं पूरे देश में। तो दोस्तों आज तक हमारे देश में केवल तीन ही बार नेशनल इमरजेंसी लगी है। एक उन्नीस सौ बासठ में इंडिया चाइना वार के समय, दूसरा 1971 में इंडिया पाकिस्तान वार के समय और थर्ड 1975 में इंदिरा गांधी जी के समय। नेक्स्ट है स्टेट इमरजेंसी या PRESIDENT, PRESIDENT रूल। तो दोस्तों ये डील करता है आर्टिकल 356 से। जो स्टेट इमरजेंसी या जो PRESIDENT रूल है वह अगर हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है किसी स्टेट की, अगर वो फेल हो जाती है तब लगाया जाता है। तो दोस्तों अगर किसी स्टेट में कोई चुनाव होता है वहाँ पे कोई भी पार्टी बहुमत साबित नहीं कर पाती है तो ऐसी ऐसी सिचुएशन में वहाँ पे PRESIDENT रूल लगा दिया जाता है। और जो स्टेट इमरजेंसी या फिर PRESIDENT रूल है वो डील करता है आर्टिकल 356 से। नेक्स्ट है फाइनेंशियल इमरजेंसी जो कि डील करता है आर्टिकल 360 से। अगर हमारे PRESIDENT को यह लगता है कि हमारे जो देश, हमारे देश में फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी आ गई है या फिर जो हमारे देश का लोन है, जो हमारे देश का क्रेडिट है वह बहुत ज़्यादा हो गया है और हमारा देश उसको भरने के लिए सक्षम नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में हमारे जो PRESIDENT हैं वो फाइनेंशियल इमरजेंसी की घोषणा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है कि हमारे देश में आज तक कभी भी फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं लगी है।
तो दोस्तों यहाँ तक हमने PRESIDENT के बारे में हर एक चीज़ को कवर कर लिया है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.